आप हर दिन इस तरह से जी रहे हैं जैसे आप हमेशा के लिए हैं मुल्भूत जागरुकता ये है कि ये नश्वर है अगर आप उसे एक चीज़ को स्विकार कर लें तो कोई आसुरक्षा नहीं होगी क्योंकि इस जीवन में पाने के लिए या खोने के लिए कुछ नहीं है आप खाली हाथ आये थे जो कुछ भी हो रहा है आप मुनाफ़े में ही हैं है ना सद्गुरु जी मेरा प्रश्न है कि हम असुरक्षा से कैसे निपड़ सकते हैं हम असुरक्षा से कैसे निपड़ सकते हैं। जीवन असुरक्षत है। जीवन को लेकर कोई सुरक्षा नहीं है, क्योंकि… क्या मैं आपको एक राज बताऊं। आप कितने भी युवा और स्वस्थ हों, एक दिन आप मर जाएंगे। मैं आपको लंबी उम्र का अशिरवाद दूँगा, लेकिन एक दिन आप मर जाएंगे। क्या ये ठीक है? नहीं? तो आप खुशी-खुशी मर सकते हैं ये रोते हुए मर सकते हैं, ये आपके उपर है। लेकिन फिर भी एक दिन आप मर जाएंगे। हाया ना? अगर आप कहें कि मैं मरना नहीं चाहता, आज आप जपना शुरू कर दें। मैं मरना नहीं चाहता, मैं मरना नहीं चाहता, मैं मरना नहीं चाहता। आपके साथ बस यही होगा कि आप जी नहीं पाएंगे लेकिन आप मर जाएंगे। हाँ? ये डर कि मैं मरना नहीं चाहता, आपको जीने नहीं देगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो आपको मरने से बचा लेगा, वैसे भी आप मरेंगे नशवर्ता को स्विकार करना एक बहुत महत्वपून चीज है अगर आप नश्वर्ता कुछ विकार नहीं करते तो आप एक कालपनिक दुनिया एक नकली दुनिया में जी रहे हैं असली दुनिया में नहीं असली दुनिया ये है हम आते हैं और चले जाते हैं कितने अंगिनत लोग हमसे पहले आये और चले गए है ना आपका संस्थान सन 1857 से है मैं सोच रहा था कि उस साल उन्होंने कोई संस्थान कैसे शुरू किया क्योंकि उस साल पूरे देश में इतनी खलबली थी 1857 में देश में बहुत ज्यादा उथल पुथल थी लेकिन किसी तरह किसी ने एक संस्थान शुरू किया जिस मिट्टी पर आप चल रहे हैं, हम नहीं जानते कि कितने लोग दफन हैं इसमें हाया न? ये सब ही अंगिनत लोग, जो आप से और मुझ से पहले इस धर्टी पर चले, वे कहां हैं? वे सब सतह की मिट्टी हैं हाया न? ये भी एक दिन सतह की मिट्टी बन जाएगा, जब तक कि आपके दोस्त आपको बहुत गहराई में न दफनाना चाहें, इस डर्ट से कि आप फिर से जिन्दाना हो जाएं ऐसे, ऐसे कुछ उधारण रहे हैं ऐसा हुआ टेकसास में एक भुजूर्ग दमपत्ती थे, 75 साल से ज्यादा उम्र के उनका सपना था, पवित्र भूमी यानी येरुशलम जाने का लेकिन बिजनेस और फिर बच्चों के कारण, बच्चे बड़े हो रहे थे, युनिवरसिटी जा रहे थे और उनकी शादियां और वगेरह वगेरह, वो कभी नहीं जा पाए जब वो 75 साल से ज्यादा के हो गए, तो उन्होंने येरुशलम की यात्रा का मन बनाया येरुशलम ऐसी जगह है, जहां हर पत्थर से इतिहास गुंजता है तो वो उस रास्ते पर चले, जहां कहा जाता है कि इसा मसीह चले थे वो उस जगह गए, जहां वो शायद पानी पर चले थे और ऐसी कई चीजें वो इस पूरे अनुभव से अभिभूत थे और दुर्भाग्य से उस महिला को दिल का दौरा आया और वो मर गई फिर वो व्यक्ति शव को वापस टेकसास ले जाने की तैयारी करने लगा लेकिन फिर लोकल लोगों ने जा कर कहा देखिए, येरुशलम पवित्र भूमी है ये मरने के लिए सही जगह है उन्होंने सही किया है तो सारी रसमें यहीं कर लेते हैं और इन्हें यहीं दफना देते हैं और इसमें आपको सिर्फ 25,000 डॉलर लगेंगे क्योंकि अगर आप इन्हें वापस टेकसास ले जाते हैं तो सिर्फ ट्रांसपोर्टिशन में 18,000 डॉलर लगेंगे और लोकल चार्जिस अमेरिका में कबरिस्तान का शुल्ग भी बहुत ज्यादा है ये सब मिला कर आपको इससे कहीं ज्यादा खर्च करना पड़ेगा और सबसे बढ़कर उन्होंने पवित्र भूमी में मरना चुना है उन्हें यहीं दफनाया जाना चाहिए चलिए ऐसा करते है वो व्यक्ती बोला नहीं, मैं उसे वापस टेकसस ले जा रहा हूँ वो बोले देखे, आप अपनी पत्नी की मौत के कारण बहुत परिशान है इसलिए आप ठीक से सोच नहीं पा रहे हैं हम समझ सकते हैं तो हम आपको एक भारी डिसकाउंट देंगे पंद्रा हजार डॉलर वहाँ खूब मोलभाव होता है चलिए करते हैं उस व्यक्ती ने इस बारे में सोचा और बोला नहीं मैं उसे वापस टेकसस ले जाऊंगा फिर वो बोले देखिए इसका कोई मतलब नहीं है मैं देख सकता हूँ आप बहुत परिशान है आपने उस महिला को खो दिया जो 45 साल से आपकी पत्नी थी साफ है कि आप बहुत परिशान है आप बिल्कुल ठीक से सोच नहीं पा रहे हैं हम समझ सकते हैं और क्योंकि आप अमेरिकी हैं और टेकसस से आए हैं हम आपको एक बहुत ही भारी डिसकाउंट देंगे 10,000 डॉलर चलिए करते हैं चलिए इसे करते हैं मैं जो बोल रहा हूँ अगर आप उससे समझना चाहते हैं तो आपको काशी ये हरिद्वार जैसी जगहों पर जाना चाहिए ये चीज़ें कैसे होती हैं फिर उस आदमी ने सोचा और फिर बोला नहीं मैं उसे वापस टेकसस ले जा रहा हूँ अब उन्होंने अपने हाथ खड़े कर दिये और कहा क्यों आपकी क्या समस्या है दस आजार डॉलर चलिए करते हैं फिर उन्होंने कहा देखिए टेकसस में मुर्दे मुर्दा ही रहते हैं तो अगर आप अपनी नश्वर्ता को स्विकार कर लें सुरक्षा असुरक्षा ये सारी चीजें चली जाएंगी आप हर दिन इस तरह से जी रहे हैं जैसे आप हमेशा के लिए हैं मूल भूत जागरुकता ये है कि ये नश्वर है ये यहां सिर्फ निश्वर्त समय के लिए है अगर ये अगर ये आपके लिए एक सामान ये जागरुकता बन जाए तो आप अपने जीवन का सबसे अच्छी तरह इस्तिमाल करते निश्वर्त रूप से और अगर आप उसे एक चीज़ को स्विकार कर लें तो कोई असुरक्षा नहीं होगी क्योंकि इस जीवन में पाने या खोने के लिए कुछ नहीं है आप खाली हांत आये थे जो कुछ भी हो रहा है आप मुनाफे में ही है हाँ या ना है कि नहीं? क्या आप इंवेस्प्मेंट के साथ आये थे? नहीं, आप खाली हांत आये थे तो चाहे जो भी हो रहा हो, आप हमेशा मुनाफे में हैं, है न? और वैसे भी, जीवन के अंत में, वो आपको एक कंटेनर ले जाने की अनुमती नहीं देंगे तो आपके पास बस यही एक चीज है, कि जीवन का आपका अनुभव कितना गहरा, तीवर और सुन्दर है तो इसे लेकर बहुत हंगामा मत कीजिए आप ऐसे दिखा रहे हैं, मानों आप कुछ खोने वाले हैं नहीं, यहां खोने और पाने के लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि आप आते हैं और चले जाते हैं आप भले ही सोचें, अरे मेरा जीवन, मेरा जीवन नहीं, आपका जीवन इस धर्ती पर एक पॉप अप की तरह है आपने कम्प्यूटर स्क्रीन पर वो पॉप अप देखें हैं, आप बस पॉप अप और पॉप आउट हो जाते हैं इस बीच में क्या आप उठेंगे और धमकेंगे, सिर्फ यही सवाल है, है न? तो अगर आप दमकते हैं, कई बार लोग आपको देखेंगे, कई बार लोग आपको नहीं देखेंगे अहम ये है कि आप अपने भीतर चमक रही हैं और यही मायने रखता है अगर लोगों के पास आँखें हैं तो वो उसे देख लेंगे, अगर उनके पास आँखें नहीं हैं तो वो उसे नहीं देखेंगे, यह उनकी समस्या है लेकिन आप एक तीवर और गहन जीवन जी रही हैं, सिर्फ यही मायने रखता है अगर आप इसे समझ लें, अगर आप इसे अपने जीवन में ले आएं, तो असुरक्षा नहीं होगी, क्योंकि सुरक्षा सिर्फ मौत में हो सकती है हाई अना? लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं, सद्गुरू, प्लीज हमें आशिरवाद दीजिए, हमें कुछ भी नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ, अरे, ये किस तरह का आशिरवाद है? मेरा आशिरवाद ये है कि आपके साथ सब कुछ हो जाए जो कुछ भी जीवन है, वो आपके साथ जरूर हो आप यहाँ जीवन से बचने के लिए आए हैं, या आप यहाँ जीवन कानुभाव करने के लिए आए हैं प्लीज, आपको अभी निर्ने करना होगा आप यहाँ जीवन से बचने आये हैं या जीवन का नुभाव करने के लिए आये हैं जीवन का नुभाव करने वो सभी अलग-अलग आयाम जो इस जीवन के अंदर मौजूद हैं वो आपके साथ होने चाहिए, है न? अगर आप जीवन से बचने आये हैं तो यहीं पास में समुद्र है आप समुद्र में कूच सकते हैं देखिए, अगर आप जीवन से बचना चाहते हैं तो आपको मर जाना चाहिए ये चीजें करने का ज्यादा असरदार तरीका है, है न? आप जिन्दा हैं और जीवन से बचने की कोशिश कर रहे हैं, ये दयानिया हो जाएगा आप आसुरक्षित महसूस करने पर ऐसा ही करेंगे आप जीवन से बचने की कोशिश करेंगे जब आप जिन्दा होते हैं और जीवन से बचने की कोशिश करते हैं तो इससे बहुत तकलीफ होगी जब आप जीवित हैं तो आप जीएं जब आप मरते हैं तो मर जाएं मरने के बाद जीने की कोशिश मत कीजिए